कि अभी हो जो आएप जो आपी जिने हम बोलते हैं वर्तमार्थ समय में चल रहे मून की पोजीशन और अपने करंट लगन की पोजीशन इन दो की पोजीशनों को हमें और पता करना पढ़ता है कि ये दो कहां पर चल रहे है तो इसके लिया वे क्या चाहिए होता था एक देलोड ठीकश मी मून नक्षतρα चाहिए और लगन रासी स्वामी लगन नक्षात्र स्वामी और लगन सबलोड और मून आरल मून रासी स्वामी इन छे इवेंट्स की अनग जरुद पढ़ती थी किसी भी आर्पी को फाइंड आउट करने ने क्योंकि आप जब भी अब इस आर्पी से बहुत सारे चीज़ा होई मिलने वाली है क्योंकि आर्पी एक मूँ चीज है किसी भी वेक्ती के जीवन में आप जब विदाव डेट आप पर कोई काम करेंगे तो वहाँ पर भी आर्पी का रॉल रहेगा और सासक ग्रहे किसी वेक्ती की करंट सुचुइशन के बारे में भी बताते हैं सासक ग्रहों से आर्पी से आप किसी वेक्ती की करंट पोजिशन के बारे में जान सकते हैं करंट पोजिशन के बारे में कैसे जान सकते हैं आपको सिंपल ये देखना है जो व्यक्ति आपके पास आया है तो जो moon है, moon का नक्षत्र, भ्यां रगिये, नहीं हमेशार दो किसी भी व्यक्ति के बारे में जाणने के लिए, तो आपके पास क्यों आया है, हमें दो चीज़ों की आवशक्ता पड़ेगी मून की और मून के नक्षत्रगी ये दो बहुत जरूरी है इनसे कैसे पता चलेगा देखिए पहला कॉइंट तो है जो मून है मून है रिलेवेंट हाउस इसे ऐसे लिख ले चंद्रमा रिलेवेंट हाउस जो उसने कॉश्चन कि करता है उन वर बैठा होना चाहिए उन ही भावा में बैठा उना चाहिए यदी वेख्ति माली जे धनसे सम्बंदित कोश्चन करता है तो है तो रिलेवेंट हाउस कौन-कौन से हो गए दूसरा चटा ग्यारव तो चंद्रमा एट लिस्ट दूसरे चटे ग्यारवें बाव म दूसरा हमारा जो पॉइंट है वो ये कहता है कि चंडर्मा का नक्षत्र मून नक्षत्र स्वामी इन रिलेवेंट हाउस में बैटा होना चाहिए यदि इन रिलेवेंट हाउस में वो नहीं बैठा है तो सामने वारा जुआप से प्रशन कर रहा है वो आपको जर्नली ऐसे ही सिर्फ एस वाट टास्क के लिए कोशन कर रहा है तो यह जो दौनों फंडामेंटल है यह आरपी में भी हमारे बहुत अभी और डिटेल में बताऊंगा अभी दो कर पास है हमेशा द्धामर रखिए कहां बैटा है और मून का नक्षत्र कहां बैठा है जिन भावों में वह बैठा है उन भावों से सम्मंदित जानकारी लेगा हो यह आपको अभी आर्पी से लगवग लगवग 50% चीज के लिए हो जाएगी दूसरी बात जो हम आर्पी पढ़ते हैं जीवन में रूलिंग प्रेंट हम पढ़ते हैं इस रूलिंग प्रेंट से और क्या बेनिफिट होने वाला है कि हम यह कह रहेते हैं आपसे एडवांस में कि आप किसी भी प्रकार के प्रशन को सौल कर सकते हैं कि इस प्रृशन के उत्तरहना को कि अभी ट्रम कैसे दे सकते हैं आज ँस टौपक पर आ रहे हैं आर्पीके उत्यांस सभी प्रृष्ण आप देए जा सकते हैं किसी भी टाइब का आपका question है की for example के लिए हम कोई भी question लें की माल लिए इस समय कोई भी question आपके मन में परहले हम लेंगे और क्या उसका जवाब yes है no है अर्थात काम होगा नहीं होगा और दूसरा कितना डिले हो सकता है डिले कि आर्पी हमें इस चीज के बारे में बड़ा क्लियर कट आंसर देती है कि किस वेट्थी के पुरुशन का उत्तर क्या होने वाला है कि उसका थार यह होगा येस नहीं होगा और कितना डिले हो सकता है तो इसको हम कैसे लिखते हैं ये इसको पुछ लोग हमारा जो सौफ्वेर में हैं जैसे वहां पर आप कॉंग्रेचुलिशन लिख सकते हो कि नो का सिंपल सौरी लिखा सकता है काम नहीं होगा और यह आएगा जो डिले वाला अंसर होता है कि आपको डिले हो रहा है अर्था आपने गिव एन अनौधर आर्पी एक अनौधर आर्पी आपको दुबारा से लेनी है और ट्राइक करना है ऐसे कि इसका रज़त मैं बता पाध्यम से भी हम सभी पृष्णों के उत्तर ले सकते हैं अब कैसे लेंगे उत्तर अब इस बाते आते हैं कि आपने अंतंग जो पढ़ी है यूनिवर्सल टेवल के अंडर जो हमने टेवल आपको दे रखी वहाँ आपको ध्यान होगा वन से लेगे टू फ़र्टी नाइन सीरेल अंबर गिंतिया लिखी हुई थी आप पूछ रहेते हैं क्या काम आएंगी उस समय यहां पर हमारे काम आने वाली है आप यूनिवर्स अभी का काम होगा या नहीं होगा तो अभी मैं जो इस पॉर्मेंट मैं लिख वा रहा हूं थोड़ा इसको नौट कर लिए सबी लोग एक तो होता है हमारा फस्ट पॉइंट अभी ऐसे लिखते चले लगन रासी दूसरा होता है लगन नक्षत्र और तीस्यरा होता है लगन सबलोड इससे भी लेकिल n कि सामने फस्स तुबचरी यह मैंने लगन के लिखे लिए इदर मोन j कि यह होता है मेरा मून कि अ म्युक्र सकेंड होता है मून अनके और ठर होता है यहांपर डेलोड कि इसी ओर्टर में आपने इसको हमें से याद भी रखना है अब यहां पर आप ध्यान से देखिए जो सबसे जड़ा पावर होती है वो नक्षत के पास होती है जो अजय की नक्षत होता है उसके पास पावर रोते हैं तो किसके ऐस्मद्我們 ब्र21 अगया और लुद्ध के पास है और थीसरा होताएं पावर्फुल लगन सभाट है यह थिर्ग आपके पावर्फॉल है अब खुश्चन क्या है फ्रवें और लिए माली यह कहता है कि मैं मुझे जॉब मिलेगी या नहीं मिलेगी अब उसके आप यह नहीं के लिए सामने वाले से सामने वाले से 1 से लेके 249 बिटुवीं एक नमबर आणि अब यह क्यों लेना ईसके वीचेे सोनिये सबसे पहले कि आप सामने वाले से विले सकते हैं और नहीं लेना चाहें कम लिजी और लेनी के कुट है रीजन सामने बाला आता है आप से वह कनेक्ठ हो आपसे बातचीत हो तो आपके जो मून की पोजिशन है मून का जो आपका रिलेशन है उसके मून से बनना सुप होगा जब यही दो जब मून आपस में बात करते हैं तो मन की तरह ने ट्रांसपार होती है तो आप उसको बोलेगे एक से 209 के बीच में नंबर देंगे और आप यह नंबर अपने इस्ट अपने पूर्वस अपने गुरू को याद करते होए दें यह उसको बोले तो कोई भी नंबर दे सकता है जो मर्जी उसका मन करें रहेगा इसके बीच में और यदि आपको यह लगता जब आपकी कंडिशन स्टेज उपर उपर उठने लेके तो अब आप अब अब चीक है वह हर बार वह अपने हिसाब से रहता उसको फंडामेंटल नहीं है अब माली जे वेटी ने ने मेरे को नंबर दे दिया अब आप यूनिवर्सल टेवल में यह देखकर बताएं थाटीन नंबर का सबलोड गोन है सभी लोग यूनिवर्सल टेवल खोलें यूनिवर्सल टेवल के अंदर थाटीन नंबर के सबलोड को बताएं मंगल सभी लोग देखें क्या मैं में सही बोल रही है थाटीन नंबर का मैंडम ने बोला मार्श यह सबलोड है किलियर सबलोड यूनिवर्सल टेवल में जो फर्स्ट कोलम होता उसको सबलोड बोलते हैं पिन नंबर हमारी सीरेल नंबर हो गए जिनकों में एक से दोसुन नंचास बात कर रहें हैं सबलोड ही बोलें ने यह लगन के नक्षत्र पोजीशन पर आता है या मून के नक्षत्र पोजीशन पर आएं या लगन के सबलोड पोजीशन पर आए इन तीनों में से कहीं भी वो एक पोजीशन पर अगर आ जाता है तो आपका जो आंसर है वो येस कॉमरेचुलेशन में कर्वर्ट हो जाएगा आपको congratulation मिलेगा कि उसका काम हो जाएगा और यदी वो इन किसी भी इन छे पोजीशनों में से कहीं भी नहीं आता है तो सौरी लिखाएगा नहीं होगा और बची होई पोजीशनों में से लगनरासी, मूनरासी, डेलोड इन तीन पे आएगा तो क्या कहला आएगा वीक कि काम तो होगा परन्तु डिले के साथ होगा अब कितना डिले होगा ये जानने के लिए उससे एक बार और नंबर लिया जाता है यहां पर यह वीक की जो पोजीशन है इसको डिले बोलते हैं डिले को भी हम गिव एन अनौदर नंबर के रूप में सो करते हैं जिन लोगों को वन टेक में आँसर देना है वो बन टेक में भी दे सकते हैं पर हम एक बार और जस्टिफाइं करते हैं कि एक बार यह देख ले है क्योंकि यह में चला गया है वीक में गया है अगले पर हम यही देख लें कि सब काम होगा नहीं होगा अभी दोबारा यह नंबर लेंगे अब थर्टिंग के बाद मालों होने नंबर दे दिया 241 कि क्या 241 का सब रोड़ देखिए अब कौन है सबलोड बन जाता है तो जो कारिया डिले हो रहा था उसको हम बोल देंगे यह थोड़ा डिले होने के बाद अगले ही अटेंट में आपका का कॉम्रेटुलेशन में जा रहा है हो जाएगा ठीक और यदि वो इस अटेंट में भी लगण रासी मून रासी और इसमें आएगा तो हम कहेंगी यह डिले है सौरी यह कारियन नहीं होगा तो आप रूलिंग प्लेनेट के माध्यम से किसी भी प्रुष्ण का जवाब बड़े आसानिक धंग से दे सकते हैं और यह कंप्लीटली सौफ्टेर में लगी होई है चीज अभी आपको मैं जैसे लाइव अब दिखाऊंगा कि कैसे इसको रन करते हैं और कैसे इस्तर कि यह जो पार्ट अभी बताया है रूलिंग प्लेट का ही सारा पार्ट चल रहा है जैसे आप लोग श्क्रीन पर देखें कि अभी देखिए अब हम प्रॉपर लिए शुडूल के लेते हैं और पूरा एक एग्जांपल करेंगी सब्सक्राइब अभी राइट नाओ यह होता कैसे इसे करते हैं जब भी व्यक्ति आपके सामने आएगा उस समय की आपको करंड डेड़ बर्त और टाइम लेना है डेड़ बोलेंगे सीधा सीधा सा करेंट डेट आपने नौट कर दिए इस समय वो आया है करंड टाइम नौट करना और आप जहां बैटें उसका आपको प्लेस नौट करना है तो अभी क्या हमने फॉर एंग्जांपल अभी एक वेक्ति आया उन्होंने हमसे पुछा कोई भ अच्छिक है जी यहां हम सबसे पहले उनसे अगर कोई कोश्यों ने किया है तो टे के होररी नंबर सॉरी सब लॉड नंबर अभी होररी वर्ड यूज नहीं करेंगा और यह अगले में आएगा टेके सब लॉड नंबर सामने वाले से एक नंबर लेंगे किसके इन बीटीवी बन टू फॉर्टिन पाल लिजा उसने 63 नंबर किया अब आप देख लिए कहां डाला होता है 63 नंबर यह आपके सामने हां स्लेक्टे नंबर लिखा हुआ है आप यहां पर 63 डाल लेंगे अब आपने देखना है 63 नंबर का एसल कौन है सब्लॉड कौन है कि नौट कर लिया अब इस जो आपको चार्ट मिला है जो आपको इवेंट राइस की कूली बनाएगे ठीक है कूली बनाने के लिए वह सिंपल आपको ज्यादा च्रेंगी कोई जड़त नहीं है बस लगन निकाल दीजे और मूर्ट की बोईशन निकाल दीजे लगप आपकी आएगी इस समय में में कर लगन आ रहे हैं आपके मकर लगन आ रही है बस दो चाहें लिख लीजे लगन की जो डिगरी है वह नोट कर लें आप 24 दिगरी है लगन मेरा 24 दिगरी का है और जो मून है मेरा वो बैठा है आपका करकरासी में सोरा डिगरी यह मेरा मून है तरकरासी में सोरा डिगरी यह दो चीज निकाले आप सेंपल वो सारी सीजे बनाएए यहां पर स्टेप नमबर वन लगन आरल लगन एन के लगन सब्लोग एक तीन चीज निकाले लें मून आरल लगन देन मून एनके देन देलोग अब आप देखिये लगन आरल लगन करासी स्वामी कौन है रड़ा यहां पर लगन आपकी कितने कितने डिगरी पर है मेडम चौवश दिगरी पर तो नक्षद्र क्या आ जाएगा लगन का मंगल यह निकालते हुए आप चले लगन को नहीं समझ में आ रहा है उस स्क्रीन पर देख सकते हैं वहां निकले वह रखें सारे लगन का सब्लॉड क्या निकलेगा ना रहाए उस सब्लॉड तो बाहएं ठाइपके एंज लगन का सब्लूड 24 दिगरी पर कितना हरा है मून रासी लोड को और मून का बेटा हुआ है आप परक्रश्टी तो मुन क्या होगा होगा कोद काही मोनी होगा मून नक्षाद्र के तुना हो जाएगा सोड़ी पर नास्के कौन से मचे? गुरू सनी कौन दो? सनी हो गया नहीं हुआ? सेट्रन और देल और क्या है आज का? सेट्रन ये चीज़ आपने निकाल दो? अब आपने उससे जो नम्बर लिया तब कितना लिया था? 63 लगा था सब लोड कौन था? मूँ था चीक है? लगन का सब लोड राहू है मेडम बट 63 नमबर का तो सब लोड है वो कौन है? 63 नमबर का सब लोड कौन है? मून है अब आप देखिए बड़ा क्लियर कट क्या मून हमारा इनір पीस के अंदर आ रहा survival क्या नक्षेंटर लेवल पर कहीं है? है कि नक्षवार लिवल पर कहीर नहीं आया इसका मतलब काम होने की पॉसिबिलिटी कम है कि किस लेवल परमून आ रहा है मोण रहा है मोन राहे महुन राहे as much कि मिरल में आरहे है कि इसका मतलब क्या हुआ यहां हम पहेंगे की डेले होगा आप दुबारा से उससे एक नंबर ले सकते हैं गिवन अनुदर नंबर अगिवन अनुदर नमबर अब माल लीजे आपने उससे वन जीरो एट ले लिया वन जीरो इट का वो देखिये क्या रहा है अगर अगर शेटल शेटल कि सेटन क्या हमारा नक्षट नेली नक्षट के उस पर है तो काम किसमें कनवर्ट हो गया आपका पूँआ क्योंत्यों कि पहले इवेंट में क्योंकि नहीं हो और वाड़ त्राइव नहीं होगा थूसरे रैम हो आप क्यों सब्सक्राइब और सेंटरन ही यह मैंस्कर रहा है तो दोनों के दोनों ही इसलिए डिले में आ सकते हैं इसलिए किसे तरंगी देखिये जिस प्लेट की जो प्रिवर्ती होती है है वो इस हम से ही काम करता है तो यहां से अभी आपने त्यार में नहीं हो रहा हो रहा थिए बर सुनबल सा और अगर इने में सब्समी अब पूछे का थी मेरा काम कि कावा अब का क्लेंगे जैसे आठ नंबर पर केतु आठ नंबर मतल्मन केतु तो केतु नंबर पर लिए वूद तु है नंबर से मतला मैं जाने का जा सब्लोड आठ नंबर पर अब सनिये केतु होने साफ न होता है क्या मंगल आपका येस मैं करेंगे बट रेट्रोगेट भार्मिकल जाएगा वो करेंगे बेगुल करेंगे आप देखिए क्व करेंगे रीजन में बिलकुल मंगल आपका रूमिंप्लेंट में आरा है के तू सामिल होगा डेफिनेटली अब यह देखिए जो केतू है वो किसके रक्षद्र पर आड़ा है और सेट्रन क्या चल रहा है इस समय वक्री तो किसको बाहर निकालने केतू को आजी तो केतू आउट हो जाएगा यह आउट हो जाए रीजन क्योंकि वह रेट्रोगे प्लेंट के रक्षद्र पर बैठा अब हमारे पास प्रोसेस निकल कर आया है जो फेट्र होकर जितने आर्पी जाए टोटल को कितनी आर्पी जाए वो निकालने सेट्रन मंगल एंड रहू हूँ अब ही मैं आपको बहुत सिंपल तरीके से आर्पी ग्रंट करना बता रहा हूँ जैसे अभी आप बच्चों को सिखाते हैं इसका सौर्ट कर्ट नेटर भी है अगर कोई जान एडवांस लेवल में जाएंगे तो एडवांस लेवल से सिखा दूंगा कि डाइट जो है वो देखो किसके नक्षात्र पर वैटा और और वहार में बद्या है और बाए लोगिस तेन आरपी आएं आपके पास समझ गया जिए वांकि बागी मूर रोके तो नियुक्ति को बाहर में काल दिया है क्योंकि मूर और केत्व वहां नक्षात्र पर बेटा हुआ है औ और सभी एक्रोगेटेश लिवार निकाल दिये दौने हैं चीक है अब यहां से इतना समझें सब्लोगों ने हादख कि अब हमारा है टाइंग निकालना अब टाइंग मेडम वो सकता है उसको 24 गंटे में भी कॉल आ सकती है कॉई काम थ्याई है वो सकता है उसको बन मांत में पूस कोई काम क्रीन हो उसक कहता है कि कुछ पैस्टी जेल में पूरे होंगे कुछ ऐसे वन मंद में पूरे होंगे, कुछ ऐसे वन यर में पूरे होंगे, कुछ थर्टी यर में पूरे होते हैं। 24 गंटे के कारियों को जानने के लिए हम क्या चलाते हैं। 11 को चलाते हैं। वन मंद के कारियों को पूरा करने के लिए हम मूर को चलाते हैं। मैं ये कारियों को चलाने रंकरने करने के लिए कुल झेक already 2 और ध deductी यंची कारयों को रुण करने के लिए हम हो जूस्ते पर अस ही है को हुआ थे तो लाज्ट अपने क्या सीकाता लगत वाला वाला तो अब एक बार लगन चलाएंगे देन दो मून चलाएंगे उसके भाद Sun चलाएंगे उसके भाद जुबिटर चलाएंगे तो अभी हम क्या सेलेक्ट करदी आपने हमारा बटन करदर चला गए इसके हुपर अपने स्रेक्ट कर दिया है है हम 24 गंटे के लिए काम कर रहे उसको चलाएंगे सबसे पहले first of all आप देखिए step number one क्या कहता है यहां पर check speed श्रोविंगे यहां फास्ट बूविंगे लगांका सब्लोड कोन है रावू इसका मतलब श्रोव भी इस लोविंग का मतलब हो गया कैसे रंग करेंगे राशी तू राशी दोई चीज है हमारे पास रंग करने के लिए पहली चीज है हमारी एनके टू एनके नक्षद रंटू नक्षद यह फास्ट मूविंग में होती है दूसरी होती है स्लो मूविंग में राशी तू राशी तू राशी तू राशी तू राशी तो जो लोग software को देख रहे हैं यहां पर भी लगा हुआ है चेक स्पीड ही लिखा हुआ श्लो स्पीड फास्पीड ओटो चेक पर रहता है अपना कर लेकाइब अगर किसी को चेग्मेंट निगरना है तो स्पीड श्लो और फास्ट करके भी तो बीचला सकता है अब भाईया हमारे पास यह तीन आये हैं अब हम सबसे पहले जाएंगे आप अपनी लगन पर लोग यूवर्सल टेबल निकानले खड़े हो जाएं अब आप चौब में पर खड़ें जिस लगन पर खड़ें इस लगन में खड़े हैं उसको छोड़ देते हैं यह यह लाइन बड़े द्यान से लिखना मैं क्या बोल रहा हूं इस प्वाइंट में आपें था लिए लिटित कन फ्यूचर में काम आएगा आजरें हैं तicamente हम जहां खड़े होते ए उस लगन को छोड़ देते इस कि फास्ट मुविंग कि फास्ट मुविंग स्पीड में हम जहां खड़े होते हैं उस लगन को नहीं चूड़ते हैं बलकि अगले नक्षत्र पर जाकर अपनी वर्की प्रोसेस चालू बढ़ देते हैं कि अब हमारे पास क्या आगया मकर लगन कि अगले लगन किस की आएगी कुम की कुम का सौनी कोर होता है शनी आर्पी के अंदर है येस मंगल राहु नहीं बन रहा है मंगल राहु नहीं बन रहा है इसका मतलब लेंडिंग नहीं करने देरा ये पोजिशन हमारी नहीं बनेगी अबली शनी मंगल के माद आएगा राहू और राहू में मंगल आप ले सकते हैं उननिस दिगरी तेरा मिनट ये लेंडिंग हमारी बन गई फर्स्ट लेंडिंग क्लियर है राहू कैसे हमाते वह सुझेरों सम्वलाड ये राशल Connor अनुके लुए कियो किम्यों सप्डरी आ याइद पर राहू के सब रोड़ रंदर जाओ तो जूपिटर तो है नहीं साटन है तो मेरा हमें तो जो आचो का एना वह तो सेटरन तो दुबारा खार लेंगे तो आप यह कहना चाहरे हो आपको सेटरन राहू सेटरन हाँ जाना चाहर जा सकते हो कुछ लोग यहां पर राहू सेटरन पर जाना चाहते हैं जा सकते हैं जा सकते बिल्कुल जी कोई दिकर नहीं जो देखिए इदर समझती समलोग रूलिंग प्लेनिट का अभी जो तुम्हें समझाया जा रहा है वो पंडामेंटल यह है कि एक बार जो पहले मिल जाता है और हम दिकर नहीं सब्सक्राइब जा सकते हैं जा सकते हैं जो पहले बुक हो चुका है वह रिपीट नहीं होना चाहिए इसलिए मंदल पर पहुंच गया तो आप यहीं पर रहेंगे यहां झाल